डॉक्टर शलप बंसल, रेडियोलोजिस्ट जो 20 वर्षों से हेल्थ केर में एक सुप्रसिद नाम है, जिन्हें देश्व विदेश में क्रॉस सेक्शनल इमेजरिंग करने का अनभव प्राप्त है. और अपने इसी अनभव और एक्सपेटीज के साथ डॉक्टर बंसल लेकर आये हैं एक स्टेट अफ दियार्थ डाइगनोस्टिक सेंटर. पड़ों को मशीनों द्वारा उत्पन अत्यधिक शोर से होने वाले दिक्कतों, जैसे क्लॉस्ट्रफोबिया वो एंग्जाइटी को ध्यान में रखते हुए. हमने एक हाइटेक आउडियो विज्वल, MRI सिस्टम लगाया है. अभी तक हिंदू संगठन ही विरोध करते नजर आते थे, लेकिन मेरट के भगसिंग मार्केट में संभवते. पहली बार ऐसा हुआ जब मुस्लिम योगों ने अपने ही संपरदाई की यूतियों का यह कहते हुए, हिज़ा आप खीच लिया कि क्या अपने लोग मर गए हैं जो हिंदू लड़कों से दोस्ती करोगी. इसके बाद उस यूवक को गिरा गिरा कर पीटा गया. यूगतियां ऐसा करने से रोकते हुए बराबर यह कहती रही कि उसे मत मारो, वे हमारा दोस्त है, लेकिन उनमादी यूगकों की भिड़ नहीं मानी और यूवक की पिटाई कर डाली. इस आश्रे का वीडियो वारल होने के बाद हरकत में पुलिस ने तन्वीर नामक यूवक को गिरपतार कर लिया है. दरसल दो यूगतिया शॉपिंग करने वहाँ पहुंची थी, साथ में उनके एक हिंदू यूवक भी था. देखे क्या हुआ शनिवार को भगत सिंग मार्केट में. जाओ यहां से अलग जाओ. अरे कैसे दोस्ते यह तो बताओ इन दोस्त बनाओ के तुम. यह बताओ तुम. एक में देखा दिखाओ उपना चेहरा. चेहरा दिखाओ उपना चेहरा. भाई! क्या नाम भी यह तुमारा क्या नाम है? जाओ? कई नाम है तुम्हारा क्या नाम है बाट लगाता ह। चुप पसंड़ों जाओ? भाई बाट लगाता है क्या सबहुतर है? चाफ रादल साथ हूँ? भाई ग्या सचाफ है उपाना दिखाओ? नबर लेशन के बाते हैं यह इसकी नबागे इसका चल लिए समान इसका है विए इस बारे में सोंवार को SSP रोहित सजवार ने यह जनकारी दे कर दो युगतियां जा रहे विए पुले प्रकण के संग्यानित होने पर इसमें पुलिस की तरफ से निगरम दर्च किया गया जिसमें से एक गिरफतार कर लिया गया और वेश्ना में यह प्रकाश माय है कि जो यूतियां और यूवक था दोनों ही दूसरे को जाते थे पूर में काम कटे थे और एक जानने वाले दोस्त के जन्निदिन के उप्रख्ष में वहाँ पर खरिदारी करना आती। उसमें जो उतियां थी उनके जानने वाली लोग थी उते द्वारा उन उस उवक से अबढ़ दर्ज किया गया और जो बी जिन भी लोग उनके पयाम से आप मांते करने उसो पुर्ण करने का प्रयास किया गया है। इस खबर में फिलाल इतना ही आप देखते ही आप फास्टबाइट टीवे नमस्कार